बै शाले कब तक दुख देगा तू कब तेरे ये किस से खतम होंगे अब बाप की इजट को जो तुने मिट्टी में मिलाया है तुझे सरम नहीं आई मुझे क्या पता वो चले जाएगी मुझे पता हो रहा तो मैं जाने देता उसे अब ये घर वाली एक नियामत होती है बेटे या तुने पहले थोड़ी बताया मुझे घर वाली नियामत होती है साले मुहले में निकलना मेरा मुश्किल हो गया बहुओ को पीट रहा वो छोड़के चली गई वो बात तो बता हूँ जवान चोड़ी कर चली गई इसे जवान चोड़ी करा इसे जवान चोड़ी करा साले हमसे जवान लड़ा रहा तू जिस तरह से तुने मारा ने घर वाली को पनी जाके प्यर पकर ले उसके चला जा तुमी तो जागे बड़े तो तुम हो बै वो भी तो किसी दूसरे की लॉंडिया है वो लड़की है निकागे तो तुम करा कि रायो थे मेरा मनाने के लिए है आँ वा बेटा वा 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 व व बीस तो बोगा भरूम है मेरे से गलती हो गई है मेरी गलती है कुछ तो हल निकालो ना वो मुझसे अकेली से नहीं आने गी अबे चलो कभी कहो गया यार बहू हो घरवाली हो लंडिया हो धमका दिया एक बार का ओ गया बार बार तु लट बजा रहा साले घर वाली को तू बार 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 लट बजा रहा तू घर वाली को तू मेरे बाप हो या उसके बाप हो बेटे मैं हक की बात करूँगा कल के दिन हमारी भी लर्की की साधी होगी वो भी बेदर्दी से मारेगा जो तेरे घर में घर वाली है वो भी तो किसी के लड़की है मुजोरी कर रहा है साला मुजोरी कर रहा है मैं घर छोड़का चला जांगा अगर तुम नहीं गयो मेरे साथ तो अब ये मुजोरी कर रही थी तो दो मिनिट के लिए घर छोड़के बाहर चला जाता क्या जरूँ थे एतनी बहाँ सवाजी करने की एक ही बेटा वो भी निकम्मा एक ही बेटा एक ही अउलाद वो भी एतना निकम्मा अमारी तो जिन्दगी खराब कर दिया तुने हमेशा लड़ता रहता है अब तु अपनी अम्मी को देख मैंने उसको किस तरीके से रखा है एक दिन बेटे रात को दो बजे उसने कहा मुझे रसगुला खाना है मैं बेहटा से निकला जिरो माइल बाला जी की रात में दुखान खोलवा दिया हुए वहाँ से लाया रसगुला वो खिलाया तेरी अम्मी को किस तरीके से मैं उसको रखा बेटे इससे तो सीख तुमने तो मिठाई खिलाया हम तो चाट पकोड़े सब खिलाये मुझ तीखा कर दिये अब तो चाट पकोड़े खिलाये तो थोड़ा तू भी बरदास कर ले तू अपने जवान को तो मीठा कर ले उसको बिलेट पकोड़ा खिलाते खिलाते उसका जमन और ठीका हो गया सबसे लगते जगरती रहती है बेटे तो अच्छे से चल अगर तू नहीं मानेंगा तो जा तू समाझ मेरे कोई इस मामले में नहीं परना है तू अपना देख मैं चला ठीक है, तू अपना देख, रुजा रुजा पापा, एक बार इसे मेरा दो बस, बार बार तू लफड़ा जगड़ा करता है, वो बहुत पहल मान लोग है, तू बार बार लफड़ा करेगा, तो कैसे चलेगा, चले एक बार चलता हूँ, लास्ट है ये, समधी से बात करके, ब बहुत खतरनाक है, हमको बचा लेना है ठीक, चल, मैं बहु को लेके आता हूँ खतरनाक है तो उसको देख लेंगे बिटा लेकिन आइन्दा ऐसा मत करियो किसी की बेटी है, किसी की बहु है वो इस तरह की गहरकत अच्छी नहीं है यही सम्दी साब का घर है अस्सलाम वालेगे क्या आले सम्दी साब यहीं बैठ जाओ बैठने के लिए तो लड़ाया कोई बात नहीं कोई बात नहीं है अभी थोड़ा सा इज़त कम गया है कोई बात नहीं है क्या बात होगे बाई बता क्या बात होगे सम्दी जी बैठे है क्या बात होगे सम्दी साब अरे लड़की को जाने दो भाई लड़का परेशान है अब बाई आप नहीं मारे गई है गलती होगे इससे बहुत बड़ी गलती हो गई अब ये आपकी बेटी को हाथ भी न लगाए ये चाट पकोड़े तो दूर चाबल रोटी भी न खिला पाए उसके लिए हम है अब ये गलती मान ले वाई ससुर जी से गलती मान ले गलती तुम्हारी है हमारी लड़की जाएगी नहीं पहले माफी मांगा उसके बाद जाएगी तब गलती हमारी थोड़ी नहीं है अपनी बेटी की तो गलती देखो अरे संदी सहाब जादे बात बराने की जरूरत नहीं है लड़की को तयार करो और हमारे साथ भेज़ दो जादे बात ना बराओ ऐसे काम नहीं चलेगा सारी गल्दी तुम्हारी है और पहले माफी मांगो उसके बाद हमारी लड़की तुम्हारे गर पे जाएगी आजादे तिन पांच हुआ तो जेल में ले आके चक्की पिस्वा होगा तुमाने से बहुत देर से बोले जा रहे हो चल विटा छोड़े छोड़े आराम से बात करते हैं आराम से तेरा गुश्चा खराब है संदी साब बात मानो लड़की को तयार करो लफड़ा मत बढ़ाओ जादे जाने दो तुम भी तीन पांच करो होगे बाई जाने तो चल बेटा गलती माल ले बात यहीं खतम कर सड़ी नहीं गलती से कोई नहीं होगा बाड़ बाड़ लेकि जाते बाड़ यह मारते हो